Great morning students. In the previous video we have discussed about HCF. HCF means highest common factor. Okay students, HCF के बारे में पढ़ा था और उससे रिलेटेड हमने क्वेश्चन किए थे एक्सरसाइज 19 के। Okay, today we will study about LCM. LCM means least common multiple. वो फैक्टर था, मींस क्या था कि वो सबसे बड़ा नंबर जो गिवन नंबर्स को डिवाइड करता है, ठीक है। और मल्टीपल क्या है? स्मॉलेस्ट मल्टीपल है, कितने जो भी नंबर हमें गिवन है उनका स्मॉलेस्ट मल्टीपल मींस वो उन तीनों नंबर्स में आता है, या ये कह सकते हैं जो भी दो या तीन नंबर हमें गिवन है वो उनकी टेबल में आता है। और फैक्टर का मीन्स वो उन तीनों नंबर को डिवाइड करता है। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो हम एलसीएम के बारे में पढ़ेंगे आज, ठीक है। LCM is, is the smallest multiple of each of the given numbers. Okay, इसमें क्या है, इसमें भी जैसे हमने उसमें किया था मेथड्स थे अलग-अलग, इसके भी ऐसे ही मेथड हैं। एक्सरसाइज में टू क्वेश्चंस हैं, दोनों अलग-अलग मेथड से। First one is from prime factorization and second one is from short division method. Okay student, तो क्वेश्चन नंबर वन करते हैं एक्सरसाइज का, 20 एक्सरसाइज का question number one, part C, 63 105। We have to find the LCM of these two numbers by using prime factorization. ठीक है, पहले हमने प्राइम फैक्टराइजेशन का चैप्टर किया, उसमें प्राइम फैक्टराइजेशन करी, फिर एचसीएफ किया, एचसीएफ में प्राइम फैक्टराइजेशन करी। अब हम कुछ हद तक ज़्यादा फैमिलियर हो गए हैं प्राइम फैक्टराइजेशन से, तो अब थोड़े से ये क्वेश्चन इजी हो जाएंगे हमारे लिए, ठीक है। तो पहले 63 की प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। देखो लास्ट डिजिट 3 है तो that means ये ऑड नंबर है, तो 2 से तो नहीं होगा। 3 से होने के लिए क्या होना चाहिए कि जो डिजिट्स हैं उनका सम 3 से डिवाइड होना चाहिए। 6 प्लस 3 9, 9 होता है 3 से डिवाइड, तो करते हैं इसको 3 टू ज़ा और 3 वन ज़ा। अब 21 भी 3 से होता है, 3 7, तो 63 की प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हुई, 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 7। ओके, अब देखते हैं 105 की। देखो लास्ट डिजिट क्या है, 5, ओड नंबर है तो 2 से नहीं होगा, फिर से 3 पे, 5 प्लस 1 6, तो 3 पे जाएगा, 3 3 ज़ा 9 और 3 5 ज़ा 35, 3 प्लस 5 8, 8 जो है वो 3 से डिवाइड नहीं होता तो ये जाएगा 5 पे, 5 7 ज़ा, ठीक है। तो 105 के फैक्टर क्या आए, 3 5 7। ओके स्टूडेंट्स, अब एचसीएफ में क्या था, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। देखो कॉमन फैक्टर क्या है, 3 है और 7 है, तो एचसीएफ क्या आ जाता, हाईएस्ट कौन सा है, 7, तो एचसीएफ आता 7। एलसीएम पूछ रहा है वो, मतलब लीस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है। जैसे मैं आपको बोलूं कि मैंने आप फोर और सिक्स का एलसीएम बताओ, फोर की टेबल लिखी four eight twelve twenty twenty four, six की टेबल लिखी six twelve eighteen twenty four, ठीक है। सॉरी यहाँ सिक्सटीन भी आएगा, फिर आएगा ट्वेंटी और फिर आएगा ट्वेंटी फोर। क्लियर है? अब देखो लीस्ट कॉमन यहां भी ट्वेल्व है और यहां भी ट्वेल्व है, एक तो ये मैच हो रहा है, इससे आगे कहां मैच हो रहा है, ये मैच हो रहा है, इससे आगे ये थर्टी सिक्स पे जाके भी मैच होगा, ठीक है। तो मतलब हमें देखना क्या है, लीस्ट वर्ड लीस्ट यूज हो रहा है तो मीन्स सबसे छोटा, सबसे छोटा कौन सा है, ट्वेल्व। तो फोर और सिक्स का जो एलसीएम है वो क्या है, ट्वेल्व, ठीक है। अब थोड़ा सा आप लोगों को ज्यादा क्लियर हो गया होगा कि एलसीएम क्या होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहां भी इन दोनों में से भी हमें ऐसा ही नंबर निकालना है जो इसकी टेबल में भी हो और इसकी टेबल में भी हो, ठीक है। और प्राइम फैक्टराइजेशन के मेथड से कैसे लिखेंगे, जितने भी फैक्टर गिवन है, जैसे यहाँ थ्री टू टाइम्स है और यहाँ थ्री वन टाइम्स है, तो जहां ज्यादा बारी है वो वाला लिखेंगे, मतलब थ्री को टू टाइम्स लिखेंगे। थ्री के बाद सेवन, देखो सेवन यहाँ वन है, यहाँ भी वन है। अगर बाय चांस यहाँ सेवन टू टाइम्स होता तो सेवन का भी टू टाइम्स मल्टीप्लाई करते, बट सेवन वन टाइम्स है तो वन। ये कंप्लीट हुआ। अब देखते हैं इसमें क्या बचा, फाइव, तो फाइव। उसमें कॉमन वाले लेते थे, इसमें सारे के सारे फैक्टर्स लेने हैं, जो जितनी ज्यादा बार है तो सबसे पहले ज्यादा वाला। जैसे यहाँ थ्री ज्यादा बार है तो थ्री को ज्यादा लिया है, वन था तो वन नहीं लिया, टू लिया है, सेवन वन टाइम्स था तो वन, और फाइव यहाँ नहीं था यहाँ था, बट यहाँ है तो that means वो इसकी टेबल में तो कम से कम आएगा, और हमें दोनों के लिए चाहिए, क्या पता वो फिर इससे भी हो जाए, इसलिए सारे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे और आंसर क्या आएगा, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री को फाइव से करेंगे, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव सिक्स जा thirty plus one thirty one. तो थ्री हंड्रेड फिफ्टीन जो है वो एलसीएम होगा सिक्सटी थ्री और वन हंड्रेड फाइव का। ओके, मीन्स सिक्सटी थ्री की जब टेबल लिखेंगे तो थ्री हंड्रेड फिफ्टीन आएगा, और वन हंड्रेड फाइव की भी लिखेंगे तो भी क्या आएगा, थ्री हंड्रेड फिफ्टीन। और सबसे पहला नंबर जो मैच होगा दोनों की टेबल में वो थ्री हंड्रेड फिफ्टीन ही मैच होगा, ठीक है। उसके बाद कोई भी हो सकता है, जैसे मैंने ये लिखी थी सबसे पहले ट्वेल्व मैच हो रहा था, आगे तो ट्वेंटी फोर भी हो रहा था, थर्टी सिक्स भी हो रहा था, बट इन दोनों की टेबल में सबसे पहले थ्री हंड्रेड फिफ्टीन मैच होगा, ठीक है स्टूडेंट्स।
अब हमारा इसी क्वेश्चन का एक और पार्ट करते हैं जिसमें थ्री नंबर्स गिवन है, ठीक है। ई पार्ट करते हैं, thirty six, fifty four, eighty one. Okay, thirty six के प्राइम फैक्टर्स, सिक्स कैसा नंबर है, इवन नंबर है तो टू से होगा, एटीन फिर से टू होगा, नाइन और ये थ्री से। फिफ्टी फोर इवन नंबर है तो ट्वेंटी सेवन फिर थ्री से। अब एटी वन की बारी आती है। एटी वन कैसा नंबर है, ओड नंबर है तो ये थ्री से जाएगा, थ्री से जाएगा तो ट्वेंटी सेवन, फिर से थ्री से नाइन, फिर से थ्री से थ्री और थ्री ये वन। थर्टी सिक्स के फैक्टर क्या है हमारे पास, two multiply two multiply three multiply three. Fifty four के क्या है, two multiply three multiply three multiply three. Eighty one के क्या है, three multiply three multiply three multiply three. ठीक है, अब निकालना है L C M, least common multiple. क्या बोला था मैंने कि जो सबसे ज्यादा बारी फैक्टर आ रहा है वो ही लिखेंगे, जितनी ज्यादा बार आ रहा है वो लिखेंगे। देखो यहाँ थ्री टू टाइम्स है, यहाँ थ्री थ्री टाइम्स है और यहाँ थ्री फोर टाइम्स है, तो यही लिख देंगे three multiply three multiply three multiply three. ठीक है, उसके बाद देखो क्या आ रहा है, यहाँ टू आ रहा है टू टाइम्स, यहाँ एक बार भी आ रहा है, यहाँ एक बार भी नहीं आ रहा, तो टू को कितनी बार लिख देंगे, टू टाइम्स। क्लियर है, और कोई फैक्टर है ही नहीं, तो that means इनको करना है। देखो फोर टाइम्स जब थ्री था तो क्या था, एटी वन, एटी वन को फोर से मल्टीप्लाई करना है, फोर वन जा फोर और फोर एट जा थर्टी टू, तो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर ऐसा नंबर है जो इसकी टेबल में आएगा, इसकी में आएगा, इसकी में आएगा। जहां थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर आएगा वो तीनों से मैच होगा और सबसे पहला वही नंबर होगा जो इन तीनों की टेबल में सबसे छोटा मल्टीपल होगा। उसके बाद तो कोई भी हो सकता है, जैसे सिक्स और फोर का मैंने केस आप लोगों को बताया था। ओके स्टूडेंट्स, अब करते हैं question number two. Question number two में हमें क्या गिवन है, we have to find the LCM of given numbers using short division method. ठीक है, उसमें क्या किया था, लॉन्ग डिवीजन मेथड यूज किया था, यहां यूज करना है शॉर्ट डिवीजन मेथड। और शॉर्ट डिवीजन मेथड कौन सा है, थर्ड पार्ट करते हैं C forty two seventy. Division method क्या था हमारा? ऐसे था, ऐसे करके किया था हमने, एचसीएफ निकाला था, कौन से मेथड से? कॉमन डिवीजन से, ठीक है। जो कॉमन डिवीजन है या शॉर्ट डिवीजन है वो सेम मेथड है और डिवीजन वाला अलग है, ठीक है। ये करना है शॉर्ट डिवीजन से, मींस कॉमन डिवीजन जो मेथड है, शॉर्ट मींस छोटे वाली डिवीजन। तो देखो वो ऐसे होगा कि दोनों नंबर को इकट्ठा लिखेंगे, फिर उनको प्राइम फैक्टराइज करेंगे। टू से इसको करेंगे तो ट्वेंटी वन, इसका थर्टी फाइव। अब ये किस पे जाएगा? सेवन पे, सेवन थ्री जा और सेवन फाइव जा। देखो सारे कैसे फैक्टर हैं? प्राइम फैक्टर, दैट मीन्स ये आगे कैंसिल नहीं होंगे अब। तो एलसीएम क्या आएगा हमारा? Two multiply three multiply five multiply seven. जहां टू और फाइव की मल्टीप्लीकेशन आ जाती है तो टू और फाइव को पहले मल्टीप्लाई कर देते। ग्रुपिंग करी थी ना हमने मल्टीप्लीकेशन वाले चैप्टर में, ऐसे कर दो, two multiply five ten, three multiply seven twenty one. Ten से मल्टीप्लाई करते हैं तो राइट साइड में एक जीरो आ जाती है। ओके स्टूडेंट्स, इसमें मैंने लास्ट चैप्टर वाली प्रॉपर्टीज यूज करी है मल्टीप्लीकेशन की, ठीक है, ग्रुपिंग प्रॉपर्टी फिर multiplication by ten. Okay students.